हाई गेस, उलकम बैक टो माई चैनल और इन्हेल पेंटरेक्स तो है, आज की रूड में आप्ल गोग में त्रिपॉल रूपी लोन अप्लिकेशन के बर्में बताऊंगा, कि गेस एगर कोई अल्रेटी इस अप्लिकेशन से लोन लेके फाच चुका है, और लोन रिपेमेंट के पिर भी दोबरा लोन रिपेमेंट के लिए बहुतर किसा हरस्मेंट और ब्लागमिल किया जा रहा है, जैसे कि लोन रिपेमेंट के लिए एडिटे न्यूट पीक्चर आपका कॉंटेक्लिक्ट में जीतने सारे नमबर है, सारे के सारे नमबर पर सेन किया जा रहा है, लोन र सेलुशन को फॉलो करेंगे तो आपका जो प्रोब्लम है 100% सॉल्ब हो जाएगा और गैस AAA रूपी लोन अप्लिकिशन को लेके आप लोग का मन में कभी सारे सवाल है कि AAA रूपी लोन अप्लिकिशन NBFC रेइस्टाट रबा रेइस्टाट है की नहीं क्या ये अप्लिकिशन आपके खिलिए लिगालेक्शन ले पाएगा क्या ये अप्लिकिशन आपके खिलिए पुलिश क्रेस कर पाएगा तो इस वीडियो के तुरू आप लोग को का मैं सारे सावालों का जबाब दूँगा और साथे साथ इस application को लेगे आप लोगोग का मन में जो डर पैदा हुआ है इस वीडियो को देखने के बाद आपका डर पूरी तरी किसे खतम हो जाएगा तो गैस ज़रूर इस वीडियो को थोड़ा सा भी इसक्रिपन अगर के आप लोग इन तक देखिएगा और गैस जब को इंफोर्मेटी वीडियो सबसे पहले दिखने के लिए आप लोग चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और साथे साथ बेल एकियान पर पेश कीजिए तक जब भी मैं कोई वीडियो अप्लॉट करूँ सबसे पहले आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहे तो गैस चलिए आज की वीडियो शुरू कायते है तो गैस त्रिपोल ए रुपी लोन एप्लिकेशन के रियालिटी यह की एक सेवनेटी बाली लोन एप्लिकेशन है और गज़ इस application के interest और service भी बहुत ही कम है और गज़ सबस अगर आप लोग इस application पे loan के लिए apply काते है और आप लोगों को loan मिल जाता है जो 7 days के अंदर आपको जो भी loan amount रिसेव होगा उससे 2 गुना पैसा 7 days के अंदर repayment करना होगा तो गज़ टिप ले रुपी loan application के याड़ आप लोगों को कभी सारे जगा पे दिखने को मिल जाएगा और आप लोग क्या करते हैं इस application की review बगरेच चिकाउंट नवेर के सिधा जाकर इस application पे loan के लिए apply कर दे रहा है और जब आप लोग इस application पे loan के लिए apply करने के लिए जाते है उसी टेम में आप लोगों को कभी सारे पर्मिशन एलोग करने के लिए कहा जाता है और आप लोग क्या करते हैं सारे के सारे पर्मिशन को एलोग कर देते हैं और उसी टेम यह application क्या करता है mobile के data, contact list, gallery बगर सब कुछ access कर ले था है फिर कैसे अगर आप लोग इस application पे loan लिए के लिए लोग को टाम लिए किसी भी करने नहीं कर पाएंगे तो due date से पहले definitive नमर से कॉलरी समस करके बहुत तरगी सा harassment और blackmail किया जाएगा और गेजिस्टेब के 7 days बाली loan application क्या करता है, loan ipn के लिए contact list में जितने सारे नमर सारके सारे नमर को call करके अब उसी लेंग्वेज यूश करता है और गेजिस्टेब के 7 days बाली loan application, loan ipn के लिए ऐसे भी करते हैं कि loan apply करते हैं टेम आप लोग जो service photo upload करता है उस photo के साथ new photo add करके उस edited new picture को contact list में जितने सारे नमर सारे के सारे नमर को send काता है और साथे साथ ऐसे भी करते हैं कि photo के साथ bad word यूश करके contact list में जितने सारे नमर है जैसे कि friends, family member, relative सब को send काता है और इस टेब के 7-10 बाली loan application ऐसे भी कहते है कि loan ipn करने के बाद भी update नहीं काता है फिर दुबारा loan ipn के लिए बहुत तरी किसा harassment और blackmail काता है और गिस में आप लोगों को सब सब कहते हैं तो कि इस टेब के 7-10 बाली loan application NBPC registered RBI registered नहीं होता है इस टेब का loan application ऐसे कहते हैं कि अपना about section में कोई NBPC registered RBI registered finance company का नाम add कर देता है तकि आप लोगों को ऐसा लगे कि इस टेब के 7-10 बाली loan application NBPC registered RBI registered है और आप लोगों यह सब loan application पे loan के लिए apply करे और गिस टेब के 7-10 बाली loan application RBI का कोई guideline follow नहीं काता है लोगों के नाम लोगों से जादा interest और service फिलेता है और बहुत ही काम दिनों के लिए 10-10 बाली loan application RBI के लिए एक ही तरीका का इस्तेमाल करता है बहुत है harassment और blackmail और गिस टेब के 7-10 बाली loan application आईसे भी करते हैं कि loan RBI के लिए due date से पहले definitive number से call or dismiss करता है और बोलता है कि एक extension amount pay कर दीजिए आपको जो 10-10 है और 7-10 के लिए increase कर दिया जाएगा और आगे जाके आप half amount pay करेंगे तो आपका loan close हो जाएगा फिर के 7-10 के बाद आप लोगों को और call or dismiss करके loan RBI के लिए बहुत तर किसा harassment और blackmail किया जाएगा और आपको फूल amount pay करने के लिए का जाएगा तो जाएगा जाएगा तो जाएगा इसे 7-10 बाले loan application के तरफ से बहुत तर किसा scam किया जाता है और गेजिस्टे कोई 7-10 बाले loan application ऐसे भी करते हैं कि loan repayment करने के बाद loan की ज़रूरत नहीं है रियपलाई नहीं किया है फिर भी without any information loan provide करता है फिर 7-10 के बाल और इसमिस करके बहुत तर किसा harassment और blackmail करके double पैसा वसुली करता है तो जाएगा जिस्टे कोई 7-10 बाले loan application के तरफ से loan के नम ऐसे बहुत तर किसा scam किया जाता है और loan repayment के लिए ऐसे बहुत तर किसा harassment और blackmail किया जाता है और इसे भी बाद है कि एगर कोई 3-1 रूपी loan application से loan लेके फाथ चुका है और loan repayment के लिए आप गोग को बहुत तर किसा harassment और blackmail किया जा रहा है इससे बचने का solution किया है जैसे कि अप लोग इस application से loan लिया है और loan repayment के लिए आप लोग को बहुत तरी किसा harassment और ब्लग मिल किया जा रहा है और गिस अगर किसी किसा ऐसे किया जा रहा है कि आप लोग इन करके आगे का process complete नहीं किया है फिर भी without permission आप लोग को loan प्रोवाइट किया गया है और गिस अगर किसी के साथ ऐसे हो रहा है कि आप लोग इस application से loan लिया है loan को repayment कर चुगा है फिर भी दोबार loan repayment के लिए आप लोग को harassment और ब्लग मिल किया जा रहा है जैसे कि loan repayment के लिए edited nude picture आपका contact list को send किया जा रहा है loan repayment के लिए आपका photo के साथ bad word यूज़ करके आपका contact list को send किया जा रहा है और loan repayment के लिए आपका personal data gallery का मिस उसकिया जा रहा है loan repayment के लिए आपको और आपका contact list को call करके abusive language उसकिया जा रहा है तो गैस इस्तिती में आपको को कह करना चाहिए अगर यह application अभी भी आपका mobile पर है तो इस application के data clear करके इस application को uninstall कर दिजिए फिर इस application के खिलाब जाके एक cybercrime complaint कीजिए और साथ-साथ cybercrime जो help line number है help line number पर भी call करके पूरा details में बताए कि इस application की तरफ से loan repayment के लिए आप लोगो को किस तरफ किसा harassment और blackmail किया जा रहा है और गैस कभी सेरे जगह पे अभी cyberthana भी खोल चुका है अगर आपका district पे cyberthana है तो cyberthana भी जाके complaint जोरू कीजिए और गैस अभी आप लोगो का मन में इस application को लेके सबसे बड़ी जो डार है इस application की तरफ से आप लोगो के धमकी दिया जा रहे कि अगर लोन को repayment नहीं करेंगे तो आपका contact list को call किया जाएगा अब अगर लोन को repayment नहीं करेंगे तो आपका एड़ीटे नीट पिक्चर आपका contact list को सिंग किया जाएगा तो अगर इस application की तरफ से आप लोगो के ऐसे धमकी दिया जा रहे कि अब अगर लोन को repayment नहीं करेंगे तो आपका contact list को call किया जाएगा और आपका contact list पे अपका एड़ीटे नीट पिक्चर से न किया जाएगा तो अगर इस स्तीती में आप लोगो को कहएगा नेचे आप जो भी social media account यूज़ करते हैं जैसे कि facebook whatsapp अगर facebook यूज़ करते हैं तो facebook पे story डाल दीजिए अब अगर whatsapp यूज़ करते हैं तो whatsapp पे एक status डाल दीजिए और बोल दीजिए कि मेरे सा loan के नाम scam हो चुका है मैं एक फट जी और Chinese loan application से loan लेके फट चुका हूँ अगर loan dpn के related मेरे नम पे किसी भी तरकी call और smith आए और मेरा कोई bad picture सेंग किया जाए तो आप लोग ignore करें और किसे अभी आप लोगों को मैं बता हूँए कि जगर इस application के तरफ से loan payment के लिए आप लोगों को call और smith करके बहुतर किसा harassment और blackmail किया जा रहे इस application की call से बाचने का solution क्या है तो किस आप लोग अपना sim card को 10 days से लेके 15 days तक आउप कर दीजिए और किस अगर उस नमबर प के तरफ से call and up बंद हो गया है और इस सदे साथ आप लोग ऐसा भी कर सकते हैं कि true color applications को राउनोड करके unknown call और phone number को ब्लॉक कर दीजिए तो इससे क्या होगा unknown number और phone number से जो भी call आएगा वो automatically cut जाएगा तो गैस अब लोग इस application से डारे माद अगर इस application की तरफ से लोणी पेन के लिए आप लोग को बहुत तर किसा harassment और blackmail किया जा रहा है तो लोग इस application की harassment और blackmail से बचने का जो मैं solution बताया अगर आप लोग इस solution को step by step follow करेंगे तो आपका जो problem है 100% solve हो जाएगा फिर भी गै application है और आप लोग इस application से सब्धान रहे और आप लोग इस application पर loan के लिए apply ना करें और किस कोई भी loan application real है या फट जी आप लोग ऐसे पता कर सकते हैं उस application की contact details check out किजिए कि contact details पूपाली वर कह रही कि नहीं और साथ साथ उस application के address details को या कि Google पर search किजिए कि उस address पर loan application का न और कैसे भी आप लोगोग में AAA रूपी loan application के बार में प्लेश्टों में ओन स्टाइटिंग पर जितने सारे रिभ्यू दिया गया है रिभ्यू दिखाऊंगा रिभ्यू दिखने के बाद आप लोगोग को आची तरीक से पता चल जाएगा कि AAA रूपी loan application एक टोटली आंसे अपडेट नहीं काता है फिद दोबारा loan application के लिए बहुततर की से ब्लेग में पर जितने सारे नंबर है सारकी सारे नंबर पर सेंगाता है नीचे और रिभ्यू देख सकते है totally fraud app, don't take loan from this application और इन रिभ्यू पर ये काई कि ये अपडेट नहीं काता है फिद दोबारा loan application के लिए बहुतर की सा harassment काता है नीचे और एक रिभ्यू देख सकते है इन्होंने रिभ्यू पर ये काई कि इस application के इंट्रेस्टर वा सर्विस भी बहुत ही ज्यादा है और ये application loan repayment के लिए बहुतर की सा blackmail काता है और ये application loan repayment के लिए edited new picture contact list में जितने सारे नंबर है सारके सा नंबर पर सेन काता है तो गैस त्रीपोल रूपी loan application के खिलाव आप लोगोग को प्लेश्टों में वनेस्टर रेटिंग पर इसे कभी सारे नेगेटिव रिभ्यू दिखने को मिल जाएगा और हाट इक रिभ्यू पर साब सब कहें दिया गया है कि त्रीपोल रूपी loan application के अच्छी तरीकी से पताच चाल गया होगा कि इस अप्लिकिशन के तरफ से लोण रिप्यान के लिए किस तरीकी सा हैरस्मेंड और ब्लग मिल गया जाता है और जिस्टब के लोण application के पॉजिटिव रिभ्यू दिखने को मिलेगा खुद application वालों की तरफ से किया जाता है और कैसे अपलों एक चीज हमेशा देयाना किया है कि कोई भी लोण application के याद देखके तुरंद जाके उछ एप्लिकिशन पे लोण के लिए अप्लाइना करें उछ एप्लिकिशन के प्लेश्टों में जाके वन इस्टार रेटिंग रिभ्यू चिक आउट किजिए यूटू तो आप लोग ऐसा बिल्कुल मत किजिए अगर कोई WhatsApp में मैसेज करके कहता है कि इस रिपीएटी पे लोण को रिपीमेंट करेंगे तो आप लोण रिपीमेंट किया है वो आपडेट नहीं किया जाएगा फिर दोबाड़ा लोण रिपीमेंट के लिए आप लोग को हैरस्मे वीडियोज, कॉल हिस्ट्री, SMS हिस्ट्री, कॉंटेक लिश्ट्री, सब कुछ डिलिट कर दीजिए फिर कैसे आप लोग इस मोबल पे फेक डेटा और फेक कॉंटेक लिश्ट एट करके इस्टेप के सिविनेस बाले लोण अप्लेक्शन पे लोण के लिए अप्लाई तो कैसे आप लोगों के साथ मुलका तुरा है निक्स वीडियो में तब तक के लिए जाई हिंद वंदे मातरा हम